पब्लिक टीवी आपकी आवाग विश्वी हिंदू संसद्य की एक बैठक दिली रोड इससे सरकेट हाउस के संपन हुई जिसमें 15 सेतंबर को होने वाले भगवा प्रांतिय विश्वी हिंदू महातंग के सम्मेलन पर चर्चा की गई बैठक में जलाद्यक्ष सतीष धल ने कहा इसमेलन के मुख्यतिति प्रतेश ध्यक्ष और प्रदूशन नेंतरन बोर्ड के सदस्य भिकारी दास प्रजापती होंगे सभा के दल ने कहा कि हिंदू सभा को जागरत करने और मोधी जी और मोधी जी की यूजनाओं को घर घर पहुचाने के लिए महासंग के पदादिकारियों और कारे करताओं को यूद इस्तर पर कारे करना होगा मोदी जी और योगी जी की यूजनाओं को लागू कराने से ही बल मिलेगा सतीर धल ने ये भी कहा कि कामर यातर में तो देविदार की अंगेटी हूँ तो ततकाल प्रशासन को अवगत कराया जाए बक्राईद के त्योहार को देखते हुए इस तरफ विशेष ध्यान दिया जाए कोई भी व्यक्ति वद्ध ना कर पाए बैठफ में महासंग की सदसता बढ़ाने पर जोड़ दिया गया सतीस धल ने कहा कि जो भी वक्ति राष्ट के साथ दगदारी करता है तो उसका भी परदा फास करना करता वेबनता है धल ने ये भी कहा कि जो संसद भारत माता और वंदे मात्रम नहीं बोलते हैं उनकी सदसता खायत्म करने ही तू संसद में बिल लाया जाए ताकि देश के खिलाफ कारे करने की किसी की जरूत ना पड़ सके रादिष दिया है कि 15 स्तुमबर को आपको मुरादा बाद में परciliation कर रहा ह। जिसमें बुरे उत्तर मासं के लोग मुझे व मुझे अनॉमती दी गई इसी के तहट मैंने मुरादाबाद में आज कालक रहा उसी कोई लूप रीखा बनाने क्लिए मुरादा वास की क्या एहम होने वाला है एहम मुद्दा ये रहेगा कि हिंदु समाज को किस तरीके से जाबरत करना है योगी जी के और मोदी जी की योजनाओं को लागू कराना है आपको क्योंकि बहुत से लोग यहां मुरादाबाद में भड़ी संक्टन चलाकर केवल धन दोलत की कठा कर रह है कौन शामिल होने पड़ी उसने हमारे पर्देश के मुक्चामतियों पर्देश के अध्यक्त फिखारि दाज प्रजाबति मुख्य अतीती मुरादाबाद होंगे और दूसरे हो सकता है था आ संगीज सोंग जीो मुरादाबाद में मुख्यतीय की बचूमğin आरहा है